इस स्टील कंपनी ने छह महीने में दिया एक सौ चालीस फीसदी से भी ज्यादा का रिटर्न और बन गया है multibagger stock. चलिए बताते हैं स्टॉक की पूरी डिटेल। rama steel tubes के शेयर शुक्रवार छह जनवरी को दस फीसदी के अपर सर्किट के साथ अड़तीस दशमलव एक पाँच रुपए के स्तर पर पहुंच गए। दरअसल कंपनी अपने शेयर होल्डर्स को फोर is to one के रेशियो में बोनस शेयर दे रही है। इसका मतलब है कि कंपनी एक शेयर पर चार शेयर जारी करेगी। छह जनवरी को शेयर बोनस इशू के लिए एक्स डेट हो गया, इसलिए शेयरों में तगड़ी खरीदारी देखने को मिली। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने बोनस शेयर के लिए एलिजिबल शेयर होल्डर्स तय करने के लिए छह जनवरी ही रिकॉर्ड डेट तय की थी। एक्सचेंज से मिले डेटा के मुताबिक एन एस ई और बी एस ई पर कुल दो लाख बाईस हजार शेयरों के सौदे हुए। वहीं तेईस दशमलव छह लाख शेयरों के लिए बाई ऑर्डर पेंडिंग है। इसके साथ ही आयरन और स्टील प्रोडक्ट कंपनी का शेयर अपने रिकॉर्ड हाई लेवल पर पहुंच गया है। दिसंबर तिमाही में सबसे ज्यादा तिरपन हजार दो सौ सोलह दशमलव एक छह टन सेल्स वॉल्यूम हासिल करने के बाद पिछले एक सप्ताह के दौरान कंपनी के शेयर में पंद्रह फीसदी की रैली आ चुकी है। इससे पहले कंपनी ने पच्चीस अगस्त दो हज़ार बाईस को पाँच रुपये फेस वैल्यू वाले इक्विटी शेयरों को एक रुपये फेस वैल्यू वाले शेयरों में सब डिवीजन को मंजूरी दे दी थी। पिछले तीन महीने में स्टॉक में चौहत्तर फीसदी की दमदार रैली आ चुकी है। वहीं छह महीने में शेयर ने एक सौ बयालीस फीसदी का रिटर्न दिया है। बारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को rama steel tubes के बोर्ड ने दिग्गज इन्वेस्टर शंकर शर्मा को प्राथमिकता के आधार पर एक सौ बारह दशमलव पाँच शून्य रुपए के इशू प्राइस पर सोलह दशमलव दो पाँच लाख कन्वर्टेबल वारंट जारी करने को मंजूरी दी थी। अलॉटी को इसके लिए इशू प्राइस की तुलना में पच्चीस फीसदी रकम देनी थी। चार जनवरी दो हज़ार तेईस को आई सी आर ए ने rama steel tubes के इंस्ट्रूमेंट को स्टेबल आउटलुक के साथ I C R A B B B rating दी है। रेटिंग एजेंसी ने कहा, आई सी आर ए की रेटिंग rama steel tubes के अनुभवी प्रबंधन और स्टील पाइप इंडस्ट्री के लंबे ट्रैक रिकॉर्ड का समर्थन करती है। बता दें, यहाँ मुहैया जानकारी सिर्फ सूचना हेतु दी गई है। मार्केट में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। निवेशक के तौर पर पैसा लगाने से पहले हमेशा एक्सपर्ट से सलाह लें। Moneycontrol की तरफ से किसी को भी पैसा लगाने की यहाँ कभी भी सलाह नहीं दी जाती है। लिस्टिंग के बाद से ही अपर सर्किट पर है ये स्टॉक। बारह दिनों में दिया तीन सौ ग्यारह फीसदी का रिटर्न। कॉस्ट्यूम और ज्वेलरी का खुदरा कारोबार करने वाली दिग्गज S M E P N G S Gargi fashion jewellery के शेयर पिछले साल बी एस ई पर लिस्ट हुए थे। इसने एक महीने से भी कम समय में निवेशकों को तीन सौ ग्यारह फीसदी का रिटर्न दिया है। P N G S Gargi fashion jewellery के शेयरों ने लगातार बारहवें कारोबारी दिन अपर सर्किट छू लिया। पांच जनवरी को बी एस ई पर ये दस फीसदी की तेजी के साथ एक सौ तेईस दशमलव दो शून्य रुपए के भाव पर अपर सर्किट पर ही बंद हुआ है।
इसका मार्केट कैप एक सौ अठारह दशमलव छह दो करोड़ रुपए है। इसमें ये तेजी ऐसे समय में हो रही है जब घरेलू मार्केट में गिरावट का दबाव है। पाँच जनवरी को लगातार दूसरे दिन मार्केट फिसला है। P N G S Gargi fashion jewellery का I P O पिछले महीने आठ दिसंबर से तेरह दिसंबर के बीच खुला था। सात दशमलव आठ शून्य करोड़ रुपए के इस इशू के तहत तीस रुपए के भाव पर शेयर जारी हुए हैं और बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को B S E S M E पर लिस्ट हुए। लिस्टिंग के दिन ये उनसठ दशमलव आठ पाँच रुपए के भाव पर बंद हुआ था, यानी पहले ही दिन निवेशकों की पूंजी करीब दोगुनी हो गई। अब तक I P O निवेशकों की पूंजी करीब तीन सौ ग्यारह फीसदी बढ़ चुकी है। इसके I P O को तगड़ा रिस्पॉन्स मिला था और दो सौ तीस दशमलव नौ चार गुना सब्सक्राइब हुआ था। खुदरा निवेशकों के लिए आरक्षित हिस्सा दो सौ अड़तालीस दशमलव छह आठ गुना और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स का हिस्सा दो सौ तेरह दशमलव दो एक गुना सब्सक्राइब हुआ था। P N G S Gargi fashion jewellery Gargi by P N Gadgil and sons के ब्रांड नाम से कॉस्ट्यूम और फैशन ज्वेलरी की खुदरा बिक्री करती है। ये बानवे दशमलव पाँच फीसदी सर्टिफाइड स्टर्लिंग सिल्वर ज्वेलरी और पीतल के गहने, मूर्तियां और चांदी के दूसरे सामान और इससे जुड़े गिफ्ट आइटम्स के कारोबार में है। ये आर्टिफिशियल ज्वेलरी सेगमेंट में प्रोडक्ट की वाइड रेंज पेश करती है। इस कंपनी में प्रमोटर्स की तिहत्तर फीसदी हिस्सेदारी है। बता दें कि यहाँ मुहैया जानकारी सिर्फ सूचना हेतु दी गई है। मार्केट में निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। निवेशक के तौर पर पैसा लगाने से पहले हमेशा एक्सपर्ट से सलाह लें। Moneycontrol की तरफ से किसी को भी पैसा लगाने की कभी भी यहाँ सलाह नहीं दी जाती है।